चोटीपा, नमाज पढ़ने से क्या होता है? नमाज पढ़ने से अल्ला की इबादत होती है, और हम जो दुआ करते हैं वो कबूल होती है। आप तो इतने टाइम से नमाज पढ़ रहे हो, दुआ मांग रहे हो, आपकी दुआ कबूल हुई? मुझे अल्ला पे पूरा भरोसा है कि मेरी दुआ एक नहीं जरूर कबूल होगी मैं भी नमाज पढ़ूँगा तो मेरी दुआ भी कबूल होगी क्यों नहीं होगी, पढ़ो नमाज अरे वाईशान आश्र तुम मुझसे पहले ही नमाज पढ़ने बैठ गए जी, छोटीपा मिटने टाइम से नमाज भी पढ़ रहाऊन दुआ भी मांग रहा हूँ अभी तक मेरी दुआ कबूल क्यों नहीं होगी आपकी दुआ कबूल हुई हाँ, मेरी दुआ कबूल हुई न क्या दुआ मांगी थी मैं हर रोज यही दूआ मांग देती कि मेरा छोटा बाई इशान नमाजी बन जाए और देखो तुम नमाजी बन गए मैंने कहाता न अल्ला सबकी दूआ कबूल करता है देर से ही सही पर तुम्हाई दूआ भी एक दिन कबूल करेगा